Hello friends, I am Kirti Sharma and welcome back to my channel. ये मज़ेदार रेसिपी है Dalia upma की, जो breakfast और डिनर के लिए बहुत हेल्दी ऑप्शन है और फाइबर और विटामिन से भरपूर होने के कारण वेट लॉस में भी हेल्प करता है। तो कढ़ाई में सबसे पहले हमने लिया है थ्री फोर्थ कप गेहूँ का और वन फोर्थ कप जौ या बार्ली का दलिया, और दोनों को हम लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए हल्का भूरा होने तक भून लेते हैं। तो आप इसे खाली जौ से भी बना सकते हैं क्योंकि जौ में फाइबर काफ़ी मात्रा में होता है, तो इसलिए ये दलिया वज़न कम करने में हमारी मदद करता है। तो जब ये अच्छे से भुन जाता है तो हम इसे कढ़ाई से अलग कर लेंगे और उसी कढ़ाई में हम एक टेबल स्पून तेल को गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग और आधा आधा चम्मच लिया है जीरा और राई। उसके बाद इसमें डाली है एक टेबल स्पून चने की दाल और एक टीस्पून ली है सफ़ेद उड़द की दाल। चने की दाल को हम इसमें भून लेते हैं। ये हम उपमा स्टाइल में बना रहे हैं इसलिए चने और उड़द की दाल डाली है। फिर कुटी हुई अदरक और हरी मिर्च डाली है एक टेबल स्पून और एक बड़ा प्याज बारीक काट के दस से पंद्रह लिए हैं कड़ी पत्ते। अब प्याज को हम तीन चार मिनट के लिए हल्का गुलाबी होने तक भूनेंगे और इसे हिलाते जाएंगे। इसके बाद आप इसमें पसंद की कोई भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ लिए हैं दो टमाटर, इन्हें बारीक काट लिया है। एक शिमला मिर्च को बारीक काट के डाला है। एक चौथाई कप लिए हैं स्वीट कॉर्न, जिन्हें थोड़ा सा उबाल लिया था। अपने पसंद की सीजनल वेजिटेबल्स जैसे कि मटर, गाजर, पत्ता गोभी आप इसमें डाल सकते हैं। तो जितनी हम सब्जियां इसमें डालते हैं तो विटामिन्स और मिनरल्स बढ़ जाते हैं और उसका स्वाद भी बढ़ जाता है। उसके बाद जो दलिया हमने भून के रखा था वो डाल देंगे। फिर मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून लिए मैंने लाल मिर्च, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला, नमक एक चम्मच, आप स्वाद अनुसार नमक लें। और सभी मसालों को दलिए के साथ मिक्स करने के बाद अब हम मैंने पानी गर्म कर लिया है। तो तीन कप यानी तिगुना पानी हम इसमें डालेंगे। टोटल एक कप दलिया था, थ्री फोर्थ कप गेहूं का और वन फोर्थ कप जौ का, तो उसका तिगुना हमने यहाँ पानी डाला है, यानी तीन कप गर्म पानी मैंने यहाँ डाल दिया है। और उसके बाद इसे ढक कर हम पकने देंगे। शुरू में फ्लेम को हाई रखा है, जब पानी में उबाल आ जाता है तो फ्लेम को मीडियम कर देते हैं। बीच में हम इसे हिलाते भी जाते हैं, दो तीन मिनट बाद एक बार चेक करते हैं। अभी इसे और पकाएंगे तो टोटल बनने में इसमें पंद्रह से बीस मिनट का समय लगता है और बहुत जल टेस्टी आसान तरीके से ये दलिया हमारा बन जाता है। आप इसे प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं। तो कढ़ाई में बनाने से एकदम खिला खिला ये दलिया बनता है और बच्चे भी इसे पसंद करते हैं। एक टेबल स्पून इसमें डाला है नींबू का रस और गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया है। फ्रेश कोकोनट से आप इसे गार्निश कर सकते हैं, हरे धनिए के पत्ते या कुटी हुई मूंगफली भी ले सकते हैं। इन सबको हम मिक्स कर लेते हैं और ये गर्मा गर्म दलिया सर्व करने के लिए तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ट्राई करें।
आपको ये ज़रूर पसंद आएगी और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। इसे आप अनार के दाने से भी गार्निश कर सकते हैं यदि आपको थोड़ा मीठा पसंद है तो। तो फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस करें। Eat healthy, stay safe, bye bye, thanks for watching.